Welcome to GlamWorldTalks. कहते हैं कि जब आपका बुरा समय आता है तो आप कोई एक सही कदम उठाते हैं, उसके साथ आप दो गलत कदम उठा लेते हैं, या आप दो सही कदम उठाते हैं तो एक इतना बड़ा कदम उठा लेते हैं कि आपके सारी अच्छाइयों पे पानी फेर देता है। elvish yadav के साथ ठीक ऐसा ही हो रहा है। आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग भी elvish yadav के सपोर्टर्स हैं, elvish yadav के फैंस हैं, जो लोग भी random sena के फैंस हैं और जितने भी यंग लोग हैं, टेंथ ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हैं जो इन जैसे लोगों को फॉलो करते हैं, इनको आइडलाइज करते हैं, उन सब के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में ये जो पूरा का पूरा कलेश हुआ है जिसमें कि एल्विश, random sena, maxtern, ये सारे लोग शामिल है, कैसे जो पूरा का पूरा झगड़ा हुआ, पुलिस में अभी एफआईआर का क्या स्टेटस है, इन सब के अलावा हम आपको दो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स देंगे। एक एग्जाम्पल एक हिंदू समाज से आए हुए गैंगस्टर की बाहुबली की और एक एक मुसलमान समाज से आए हुए गैंगस्टर और बाहुबली की। इन दोनों के एग्जाम्पल से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि कैसे आप सत्ता के सपोर्ट में अपने आप को आप बादशाह समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक्चुअल में आप जो पॉलिटिक्स होती है, जो पॉलिटिकल सिस्टम होता है, आप सिर्फ और सिर्फ उसके प्यादे होते हैं। चाहे आपको वो पॉलिटिकल सिस्टम, पॉलिटिकल क्लास कितना भी इंपॉर्टेंस फील कराए, कितना भी आपको किंग या क्वीन फील करवाए, लेकिन एक्चुअल में आप सिर्फ एक प्यादे की भूमिका में रहते हैं। उससे ज़्यादा आप कुछ भी नहीं होते हैं, चाहे आप अपने आप को कितना भी बड़ा तीस मार खां समझते हो। आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिए। तो आइए हम ब्रीफली इस पूरे मामले को सबसे पहले समझ लेते हैं। ispl जो है इंडियन स्ट्रीट्स प्रीमियर लीग, इसको अक्षय कुमार, अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन, सचिन तेंदुलकर, कई सारे सेलिब्रिटीज़ और स्पोर्ट्स पर्सन इसमें पार्ट लेते हैं। इसका एक इनॉग्रेशन मैच खेला जाता है 6 मार्च 2024 को। उसमें munawar faruqui और elvish yadav दोनों ही शामिल होते हैं और ये दोनों जब वहाँ मिलते हैं तो काफ़ी अच्छे एटमॉस्फेयर में मिलते हैं, हंसी मजाक करते हैं, एक दूसरे के साथ अच्छा फन टाइम स्पेंड करते हैं। दोनों में से कोई एक दूसरे के साथ डिसरिस्पेक्टफुल नहीं होता है और होने का कोई वजह भी नहीं होता है। वहाँ पे सचिन तेंदुलकर भी, अक्षय कुमार भी, सारे के सारे लोग munawar faruqui के साथ मजाक कर रहे होते हैं। munawar faruqui सचिन का विकेट भी लेता है। फिर वहीं पे बाकी सारे लोग जो हैं वो एल्विश के साथ भी हंसी मजाक कर रहे होते हैं। तो वहाँ पे वैसे एक फन और एक अच्छे इन्वायरमेंट में वहाँ कोई पागल ही होगा कि जाके वहाँ पे लड़ाई करेगा। और इसी बीच में ये सारी जो फोटोग्राफ्स, वीडियो जो है वो social media पर सर्कुलेट होना शुरू होती है। इसी के बीच में एक random sena नाम का Twitter अकाउंट चलता है। उसने elvish yadav, elvish yadav के फ्रेंड्स, elvish yadav के जितने भी फैंस हैं उनको माँ बहन की गालियाँ देनी शुरू कर दी। क्यों? क्योंकि elvish yadav ने munawar faruqui से गले मिला, उसके साथ अच्छे से बात किया।
सिर्फ इस रीजन के लिए। यहाँ पे elvish yadav की कहीं से कोई गलती नहीं थी, लेकिन ये जो random sena है उनका एक नैरेटिव munawar faruqui के अगेंस्ट बहुत लंबे टाइम से चलते रहा है। लेकिन ये सारा का सारा जो प्रोपेगेंडा और नैरेटिव है वो पूरा का पूरा झूठ, मिसलीड पे आधारित है। हमने एक ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाया है जिसमें हमने एक्सप्लेन किया है कि कैसे मुनव्वर ने कभी किसी धर्म, जाति, समुदाय, भगवान, किसी चीज़ का कभी भी कोई अपमान नहीं किया है। ये चीज़ बहुत अच्छे से हमने एक्सप्लेन कर दिया है अपने वीडियो में, वो आप देख सकते हैं। ये जो गाली गलौज स्टार्ट होता है random sena का, उसका कुछ क्लिप जो है वो हमने अपना लगाया हुआ भी है पुराने वीडियोज़ में, हम आपको फिर से थोड़ा सा सुनवाते हैं।
तुम मादर लोग अंधे माँ और तुम्हारे एल्विश का जितना भी भाईचारा फेक भाईचारा है मादर, वो सब ले डूबेगा गलत करवा के एल्विश से, ठीक है। सुनो मादर, सच सुनने की गांड में दम रखो के बच्चों, और मादर हर गलत चीज को प्रमोट मत किया करो मादर। तुम लोग फैंस भी कभी नहीं बोले, चाटते रहे मादर।
तो सुना आपने कैसे कितनी भद्दी भद्दी गालियां ये आदमी जो है elvish yadav को भी नहीं, सिर्फ elvish yadav के सारे इनोसेंट फैंस को, उसके फ्रेंड्स को भी नाम लेकर ये आदमी गाली देता है माँ बहन की। इन सारे चीज़ों पे elvish yadav स्पेस बनाते हैं और अपने व्लॉग में ये आके एक्सप्लेन करते हैं।
अब तुम क्या चाहते हो मैं वहां पे क्या अ, मुंह लटका के कुत्ते का सा मुंह लेके घूमता रहूं कि किसी से बातचीत नहीं, दूर दूर से। भाई चैरिटी मैच था वो। अब अक्षय कुमार भी उसके साथ खेला था, अक्षय कुमार को भी गाली बकोगे तुम के साथ में बैटिंग कैसे कर ली। वो दिखाना पड़ता स्पोर्ट्समैनशिप कि हम यहाँ पे गेम खेलने आए, ना कि एक दूसरे के ऊपर हेट्रेड निकालने आए कि भाई नफरत हो गई, इसने ये बोल रखा, उसने वो बोल रखा। अब दस चीजें उसके दिमाग में भी होंगी जो उसको मेरी पसंद नहीं होंगी, हजार चीजें उसकी भी होंगी जो मुझे पसंद नहीं होंगी। बट ऐसे थोड़ी ना कि दुश्मनी दिखाऊं, वहां कुश्ती करने लग जाऊं, गाली बक दूं उसको, मार पीट मचा दूं उसके साथ, या फिर कुछ गलत सलत कह दूं। भाई सामने वाला बंदा प्यार से बात करता है तो मुझे नहीं लगता कि अपने को ऐसे रूड होना चाहिए या फिर खराब होना चाहिए।
यहाँ पे elvish yadav फिर सही होते हैं, elvish yadav का सटीक एक्सप्लेनेशन है, elvish yadav की कहीं से कोई गलती नहीं होती। उसी बीच में maxtern नाम का एक और यूट्यूबर है जिसका असली नाम सागर ठाकुर है, वो भी एक सरकास्टिक कमेंट, एक सरकाज्म करते हुए elvish yadav का पुराना वीडियो को शेयर करते हुए elvish yadav पे वो करता है कि पहले यही elvish yadav पहले हिंदू मुस्लिम करता था और मुनव्वर जैसे लोगों से नहीं मिलता था और अब गले मिल रहा है। इस ट्वीट के बाद elvish yadav उसको धमकी देता है maxtern को कि तू दिल्ली में ही रहता है ना। यहाँ से elvish yadav की गलतियाँ शुरू होती है। यहाँ तक elvish yadav परफेक्ट था। पहली बार elvish yadav को ना केवल राइट विंग बल्कि लेफ्ट विंग, सेंट्रल विंग, जितने भी न्यूट्रल लोग थे, जितने भी सेन लोग थे जिनको अकल काम करती है, जो किसी नफ़रत से नहीं भरे हुए हैं, जो किसी प्रेजुडिस से नहीं भरे हुए हैं, वो सारे लोग, चाहे मुनव्वर के फ़ैन हो, एल्विश के फ़ैन हो या न्यूट्रल फ़ैन हो, सारे के सारे लोग यहाँ तक elvish yadav को सपोर्ट कर रहे थे। हमने भी जो अपना वीडियो बनाया था उसमें elvish yadav को पूरा सपोर्ट किया था इस पूरे के पूरे मामले में। लेकिन यहाँ से जो ये elvish yadav इसको maxtern को धमकी देता है, यहाँ से उसकी गलतियों का जो है एक सिलसिला स्टार्ट हो जाता है और वो गलतियां करना शुरू करता है और अल्टीमेटली बहुत बड़ा गलती कर जाता है। आपने ये पूरा का पूरा गाली गलौज सुना, कैसे random sena किस तरह से गुंडों की तरह गाली दे रहा है। ठीक उसी तरह बिग बॉस OTT 2 में जाने से पहले elvish yadav भी गाली गलौज किया करता था, ये सबको बात पता है। पर आयरनी ये है कि यहाँ पे दोनों के दोनों गाली गलौज करने वाले वो एक दूसरे को ये कह रहे हैं कि गाली दे रहा है, गाली दे रहा है, ये गुंडा है, वो गुंडा है, जबकि गाली देना गुंडाई की ही निशानी है, चाहे आप करें चाहे आप करें। अब इस मामले में elvish yadav जो है random sena के बारे में जो जो पूरा का पूरा गाली गलौज होता है उसके बारे में elvish yadav बोलता है कि मेरे पास बड़े-बड़े लोगों का फ़ोन आया, मैं चाहूँ तो इसे अरेस्ट करवा दूँ, लेकिन मैं कुछ नहीं कह रहा कि छोड़ हटा जाने दे, ये आदमी तो अपना शकल भी नहीं दिखाता, एक Twitter प्रोफाइल के पीछे छुप के बोलता रहता है। ये भी elvish yadav का एक कमेंडेबल स्टेप था, इस पर भी elvish yadav को अप्रिसिएशन मिलना चाहिए। लेकिन जो आदमी आपको माँ बहन की गालियाँ दे रहा है, आपके फैंस को गालियाँ दे रहा है, आपने उसको छोड़ दिया, उसके लिए आपके पास करने को कुछ नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि ये आदमी random sena भी पॉलिटिकली उतना ही कनेक्टेड है जितना आप है। इसको भी जो सत्ता में पार्टी बैठी है उसका सपोर्ट हासिल है और आपको भी हासिल है, तो आपको पता है कि ये मामला टक्कर का हो सकता है, तो आप उस पर कुछ नहीं करते हैं। और maxtern जो कि एक यूट्यूबर है, उसने एक सरकाज्म करते हुए एक ट्वीट किया, तो उसको आपने पहले धमकी दे दिया। एल्विश जब ये maxtern को धमकी देता है तो maxtern एल्विश को फ़ोन करता है और कहता है कि भाई आपको क्या परेशानी है, आप एक बार मिल लो, मिल के हम सॉर्ट आउट कर लेते हैं। इस पे elvish yadav maxtern को बुलाता है एक लोकेशन पे गुड़गांव में, वहाँ आने के लिए। और maxtern देखिए कि ये आदमी अकेले मेट्रो पकड़ के गुड़गांव चला जाता है एल्विश से मिलने के लिए। और जब ये एल्विश से मिलने जाता है तो एक अकेला निहत्था आदमी जिसके कि शरीर में जान भी नहीं लगता, उसको 8-10 लोग घेर के elvish yadav लीड करता है और बुरी तरह से मारता है। ये पूरा का पूरा elvish yadav ने जो इसको मारा है और इसको जिस तरह से बुरी तरह से मारा है और गाली गलौज किया है, इसको जान से मारने की धमकी दी है, ये सारा वीडियो हमने अपने यूट्यूब चैनल पर पूरा अनकट ऑडियो के साथ हमने अपलोड कर दिया है। आप जाकर उस वीडियो को देख लीजिए। उस वीडियो के पार्ट को हम यहाँ पे फिर से प्ले नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि ये वीडियो को सारे के सारे यूथ, बच्चे, वो लोग भी देखें और वायलेंस वाली कोई भी चीज़ अगर आप अपने वीडियो में लगा देते हैं तो उसको एज रिस्ट्रिक्ट कर देता है यूट्यूब, तो इसलिए आप इस वीडियो को हमारे चैनल पे आप जाके देख लीजिए। अभी हम आपको कुछ स्क्रीनशॉट्स दिखा दे रहे हैं। और यहाँ पर जिस तरह से elvish yadav मारता है maxtern को, ये elvish yadav का सबसे बड़ा ब्लंडर हो जाता है। ये इतनी बड़ी गलती है elvish yadav की, इसको कोई डिफेंड नहीं कर सकता। आप एक गुंडे मवाली की तरह 10 लोग मिलके किसी को आप पीटेंगे, उसके बाद आपको कोई सपोर्ट नहीं कर सकता। आपने एक गैर कानूनी इलीगल काम किया है।
आपने एक क्राइम किया है, उसके लिए आपको सपोर्ट करना बहुत ही मुश्किल है। और ये कोई पहली बार नहीं है, elvish yadav पहले भी जयपुर में एक फ़ैन को पीट चुका है, एक फ़ैन को थप्पड़ मार चुका है। आपको याद होगा वो भी वीडियो वायरल हुआ था। हालांकि उसमें एल्विश का ये आया था एक्सप्लेनेशन कि उस आदमी ने पहले मुझे माँ बहन की गाली दी तो मैंने उसे मारा, जबकि उस आदमी का वर्जन ये था कि मैं तो उनसे सेल्फी मांग रहा था। और अगर आप वीडियो में भी देखेंगे तो जब elvish yadav उसको मारने जा रहा है तो वो आदमी हाथ बढ़ा रहा है हैंडशेक करने के लिए, उसको लगा कि ये आदमी सेल्फी देने आ गया मेरे पास, लेकिन elvish yadav जाकर वहाँ थप्पड़ मार देता है। तो जब इस तरह का एरोगेंस आपके अंदर आ जाता है, वो सिर्फ इसलिए आता है क्योंकि आपको पता है कि आपको हरियाणा के सीएम सपोर्ट करते हैं, आपको पता है कि आपको जो रूलिंग पार्टी है उसके बड़े-बड़े नेता आपके साथ उठते बैठते हैं, आपको पता है कि जो गुड़गांव के बड़े-बड़े पुलिस अधिकारी है उनसे आपकी जान पहचान है, तो आपको कुछ भी आप इलीगल और क्राइम करते रहेंगे तो आपके साथ कुछ भी नहीं होगा। कुछ ही दिन पहले ये स्नेक वेनम वाला जो केस हुआ था कि पार्टियों में ड्रग्स के लिए सांप का जहर बेचने का काम और स्नेक सप्लाई करने वाला, इस केस में elvish yadav फंसे थे। वो एक दिन के लिए अरेस्ट भी नहीं हुए थे, उनको बेल मिल गई थी और वो आराम से बाहर घूम रहे हैं। तो elvish yadav को ये पता है कि मेरे साथ अभी सिस्टम का जो है सपोर्ट है, तो elvish yadav अपने आप को बहुत किंग समझ रहे हैं शतरंज का या क्वीन समझ रहे हैं शतरंज का, पर एक्चुअल में elvish yadav सिर्फ और सिर्फ एक प्यादे हैं, या कोई भी elvish yadav हो, random sena कोई भी हो जो कि अभी सत्ता के गोद में बैठे हैं, उनको लगता है कि ये सिस्टम और सरकार मुझे सपोर्ट करती है तो मैं बहुत ही बड़ा कोई बॉस बन गया हूँ, पर एक्चुअली में आप प्यादे हैं। इसका एग्जाम्पल हम आपको आगे समझाते हैं, लेकिन पहले इस स्टोरी को कंप्लीट कर लेते हैं। elvish yadav जब maxtern को पीटता है, उसके बाद maxtern जो है वो आता है, वो एक वीडियो बनाता है और उसको लगता है कि मेरा, वो दिखाता है कि उसके ओठ पे चोट का निशान दिखाता है वो। नेक्स्ट डे maxtern जो है गुड़गांव जाता है, वहाँ के पुलिस स्टेशन में एफआईआर लिखाने, और वो पुलिस को कहता है कि एल्विश के ऊपर 307 का जो है एफआईआर बनता है, अटेम्प्ट टू मर्डर का। ये सारे वीडियो फुटेज अवेलेबल है जहाँ पे वो जान से मारने की 3 बार धमकी देता है और कैसे वो मिल के ग्रुप में मिल के मारता है, उसको अपने नी से मारता है, उसके मुंह पे, उसके, उसके स्पाइनल कॉर्ड पे जो है उसके फ़ोन से मारता है। तो ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके maxtern पुलिस स्टेशन में बताता है। लेकिन पुलिस वाले जो हैं वहाँ पे कोई भी बड़ा संगीन जो अपराध का मामला बनता है, जो नॉन बेलेबल ऑफेंस होता है, वो धारा लगाने से मना करके और उसको काफ़ी लाइटर जो है, जो ऐसे ऑफेंसेस जिसमें कि आपको पुलिस स्टेशन से ही बेल मिल जाती है, जिसमें आपको अरेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ वैसे धारा लगाती हैं जब तक इसमें 307 या ऐसा कोई धारा नहीं लगता जो कि नॉन बेलेबल होता है, जिसमें elvish yadav को अरेस्ट करना पुलिस के लिए मैंडेटरी हो जाता, वैसा कोई भी धारा नहीं लगाया गया। तो एल्विश के लिए बहुत आसान था, उसको फ़ोन पे ही बेल मिल गई होगी या उसके कोई फैमिली मेंबर या कोई भी एडवोकेट जाके बेल लेके आ गया होगा थाने से, और थाने वालों ने, पुलिस वालों ने पूरा कॉपरेट भी किया होगा, ऐसा लगता है देख के, क्योंकि आपको पता है कि मनोहर लाल खट्टर खुद elvish yadav को सपोर्ट करने उसके रैली में गए थे। जब सीएम किसी को सपोर्ट कर रहा है तो उस राज्य की जो पुलिस है वो तो उस आदमी को सपोर्ट करेगी ही करेगी। लेकिन यहाँ पर जो elvish yadav हैं या elvish yadav के जैसे और भी यूथ है जिनको लगता है कि मेरे पास पुलिस सपोर्ट में है, सीएम सपोर्ट में है, सरकार सपोर्ट में है, ये गलतफहमी में पाल के अपने आप को शहंशाह समझ लेने वाले जो लोग होते हैं वो कितनी बड़ी गलती करते हैं और लाइफ लॉन्ग वो कैसे पछताते हैं, इस चीज़ को हम थोड़ा अच्छे से अब समझते हैं। आपको ये बता दें कि चाहे सत्ता में बैठा हुआ किसी को कोई भी सपोर्ट कर रहा हो, लेकिन आप जितना भी गलत काम करते रहते हैं, जितना भी इलीगल काम करते रहते हैं, आपके नाम की एक फाइल जो है ऑलरेडी बननी तैयार हो जाती है। और सत्ता में बैठा हुआ कोई भी नेता हो या अपोजिशन में बैठा हुआ नेता हो, आपके नाम का जो फाइल है वो बनाते रहता है, बनाते रहता है, बनाते रहता है। और जिस दिन आप किसी काम के नहीं बचते या जिस दिन आपकी बलि चढ़ाने पे नेताओं को फ़ायदा होता है, उस दिन आपको जो है रास्ते से हटा दिया जाता है, उस दिन जो है आपका पतन स्टार्ट हो जाता है और वहाँ से आपका खात्मा भी शुरू हो जाता है। जैसे ये लोग आपको ऊपर सरताज की तरह चढ़ाते हैं, वैसे ही आपको फिर ज़मीन पे भी पटक देते हैं और कई बार तो ज़मीन के अंदर भी आपको घुसा देते हैं। इसका एग्जाम्पल आपको दो देता हूँ। सबसे पहला एग्जाम्पल एक हिंदू समाज से आप ले लीजिए, विकास दुबे, यूपी के बहुत चर्चित गैंगस्टर जो कि हिंदू ब्राह्मण समाज से आते हैं, उनके साथ क्या हुआ? वो एक बहुत बड़े बाहुबली थे जिनका हर एक पार्टी में काफ़ी अच्छी पैठ थी, बड़े-बड़े नेताओं के साथ उठना बैठना, बड़े-बड़े नेताओं, चाहे सरकार कोई भी आए, किसी भी पार्टी की आए, उनके ऊपर जो है संरक्षण प्राप्त होने का एलिगेशन लगता ही रहा कि हर एक पार्टी की सरकार जो है उनको संरक्षण देती है। लेकिन जब उनका टाइम आया तो सरकार ने उनका किस तरह से इनकाउंटर किया आप सबको पता ही होगा। आप सब ने ये खबर बहुत अच्छे से देखी होगी कि किस तरह से उनका इनकाउंटर किया गया और उनका क्या हसर हुआ। तो विकास दुबे को जिस समय ये लगता होगा कि मैं बहुत ही ज़्यादा एक शहंशाह बन गया हूँ, सारे पार्टियों में सारा सत्ता मेरा एक जो है जेब में है, पर एक्चुअल में कोई भी सत्ता को जेब में नहीं रखता, वो लोग खुद एक प्यादे होते हैं सत्ता के, और जिस दिन उनका काम खत्म हो जाता है उनकी कुर्बानी दे दी जाती है। अब मैं मुस्लिम समाज से एक आपको एग्जाम्पल देता हूँ। अतीक अहमद कितने बाहुबली नेता थे, हर एक पार्टी, हर एक जो बड़े-बड़े पार्टीज़ हैं, सारी पार्टियों के बड़े लीडरशिप का सपोर्ट, हर एक पार्टी से चुनाव लड़ चुके, हर एक पार्टी को सपोर्ट कर चुके आदमी, लेकिन उनके साथ क्या हुआ? पुलिस के बीच में कैमरास पे सारे न्यूज़ चैनल उनका जो है इंटरव्यू ले रहे हैं, वहाँ पे एक आदमी आके उनको गोली मार देता है। अब ये दोनों के दोनों विकास दुबे और अतीक अहमद का जो एग्जाम्पल है, ये आज के बच्चों को, आज के यूथ को समझना चाहिए कि कैसे जब कोई सत्ता, कोई पॉलिटिशियन का जब सपोर्ट होता है, सिस्टम का सपोर्ट होता है, तो आप अपने आप को बहुत बड़ा बाहुबली समझने लगते हैं, बहुत पावरफुल समझने लगते हैं। जैसे कि elvish yadav आज की डेट में अपने आप को समझ रहे हैं, जैसे कि ये random sena वाला अपने आप को आज की डेट में समझ रहा है।
लेकिन जैसे ही आप गलतियां करना शुरू करते हैं, क्राइम्स करना आप शुरू करते हैं, इलीगल काम करना शुरू करते हैं, आपका एक फाइल बनते रहता है, बनते रहता है, बनते रहता है। और सत्ता में कोई भी पार्टी लाइफ लॉन्ग नहीं रहती। आज एक आता है, कल दूसरा आता है, कल तीसरा आता है, हमेशा ही पावर जो है शिफ्ट होते रहती है। अगर एक पार्टी की भी रही तो सीएम बदलते रहता है। बात साफ है कि elvish yadav ने एक गलत काम किया है, क्राइम किया है, उसके लिए हो सकता है कि अभी वो सत्ता और पुलिस के सपोर्ट से बच जाए, लेकिन ये जो रिकॉर्ड है उनका वो तो एक बन गया है और कभी भी इस रिकॉर्ड का इस्तेमाल कोई भी सरकार आके उनको गिराने के लिए कर सकती है। तो ये चीज़ जो है मैं elvish yadav को भी कहूँगा कि थोड़ा सा भाई अपने ऊपर से जो है ना ये टेम्पर अपना ठीक कर ले और अपने ऊपर जो थोड़ा अहंकार आ गया है उसको कम कर ले, क्योंकि आज तो तू बच रहा है लेकिन कल को ये जो तेरे सारे फुटेज हैं, सारे रिकॉर्ड्स जो क्रिएट हो रहे हैं, इसका इस्तेमाल करके कोई विपरीत समय आ गई, कोई विपरीत सरकार आ गई तो तेरे को एक दिन में परमानेंटली अंडरग्राउंड करके तेरे को जेल में डाल सकती है, क्योंकि तूने अपने अगेंस्ट बहुत सारे मुद्दे ऑलरेडी खड़े कर लिए हैं। तो भाई इस तरह से जो है अपनी लाइफ को जीना बंद करो और प्यार बांटो, नफरत में कुछ नहीं रखा। आज नफरत तुम दूसरों के लिए फैलाते हो, कल को वो नफरत लौट के तुम्हारे लिए ज़रूर आती है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये बात समझ में आ जानी चाहिए सारे जो आज के यंग जनरेशन है, सारे लोग जो हैं जो कि ऐसे गाली गलौज देने वाले लोगों को फॉलो कर रहे हैं, उन सबको समझ में आ जाना चाहिए। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा एफर्ट अच्छा लगता है, हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर, thank you.